Shubhman Gill पर भड़के महान अनिल कुंबले, कहा चेतेश्वर पुजारा को भी नहीं मिले थे इतने मौके। हाल ही में भारत और इंग्लैंड के बीच पहले टेस्ट में भारत को हार का सामना करना पड़ा है। पहले मैच में भारतीय खिलाड़ी Shubhman Gill का प्रदर्शन काफी खराब रहा है। 24 साल के युवा ओपनर Shubhman Gill ने पिछले 11 पारियों में एक भी अर्धशतक नहीं लगाया है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पिछले साल मार्च में पहली पारी में 128 रन बनाए थे। तब से उनका सर्वोच्च स्कोर 36 रन रहा है। गिल ने इंग्लैंड के खिलाफ राजीव गांधी स्टेडियम में खेले गए पहले टेस्ट की पहली पारी में 23 रन बनाए, जबकि दूसरी पारी में वह खाता भी नहीं खोल सके और भारत को पहले मैच में 28 रनों से पराजय झेलनी पड़ी। गिल का घटिया प्रदर्शन देखकर पूर्व खिलाड़ी अनिल कुंबले को चेतेश्वर पुजारा की याद सताने लगी। अनिल कुंबले ने जियो सिनेमा से बात करते हुए कहा, गिल को जो टीम से बाहर न होने की सुरक्षा मिली हुई है वह चेतेश्वर पुजारा को भी नहीं मिली थी, जबकि उसने 100 से भी ज्यादा टेस्ट मैच खेले हैं। कुंबले ने आगे कहा, मैं बार-बार पुजारा की बात करता हूं क्योंकि वह कुछ समय पहले तक तीसरे नंबर पर उतरते थे। पुजारा ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल खेला और उसके बाद से Shubhman Gill तीसरे नंबर पर उतर रहा है। बता दूं कि 36 वर्षीय पुजारा ने जून 2023 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला था, जिसके बाद से वह टीम में नहीं है। इस महीने की शुरुआत में रणजी मैच में उन्होंने नाबाद दो रन बनाए थे। कुंबले ने आगे कहा कि गिल को अपनी मानसिकता पर काम करना होगा, यही नहीं उसे अपने तकनीक में भी सुधार करना होगा। अगर आप भारत में तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करना चाहते हैं तो तकनीक पर काम करना होगा। उसके पास हुनर है और वह युवा है, सीख रहा है, लेकिन उसे दूसरे टेस्ट में अच्छा खेलना होगा, वरना उस पर दबाव आ जाएगा। अगले टेस्ट से 4 दिन पहले क्या वह अपने तकनीक में बदलाव ला सकते हैं, यह पूछने पर कुंबले ने कहा, यह मानसिकता की बात है, उसके पास बताने के लिए सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति कोच राहुल द्रविड़ के रूप में है। भारतीय बल्लेबाजों को स्पिन को बेहतर ढंग से खेलना होगा। आगे उन्होंने कहा कि कुछ बल्लेबाजों का रवैया सकारात्मक नहीं था और फुटवर्क भी बहुत खराब था। वैसे आपको क्या लगता है इसके बारे में, क्या Shubhman Gill को सेकंड टेस्ट में जगह मिलनी चाहिए या नहीं? अपना ओपिनियन कमेंट्स करके बताइए। आशा करता हूँ कि ये जानकारी भरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक कर देना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे कुछ नए और रोचक जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।